दोस्तों, कई बार फसलों में कीटों का अटैक इतना ज़्यादा हो जाता है और रस चूसने वाले, चबाने वाले एक साथ कीटों का अटैक हो जाता है तो फिर फसलों में कंट्रोल करना ही मुश्किल होता है। और रूटीन में जो कीटनाशक आप यूज करते हैं, रूटीन में जो इंसेक्टिसाइड यूज करते हैं, तो बार-बार इस्तेमाल करने से कीटों में भी इनके प्रति रेजिस्टेंस पावर डेवलप हो जाता है, जिसकी वजह से रिजल्ट अच्छा देखने को नहीं मिलता है। ऐसी सिचुएशन में तुरंत रिजल्ट के लिए, कम खर्चे में अच्छे रिजल्ट के लिए बेस्ट सॉल्यूशन होता है कि आप नए जो कीटनाशक मार्केट में लॉन्च होते हैं उनका इस्तेमाल कीजिए ताकि जल्दी रिजल्ट देखने। तो अभी सिंजेंटा का नया कीटनाशक आया है simodis, इसके बारे में आज की वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे। simodis में technical content क्या है, मोड ऑफ एक्शन क्या है, कौन-कौन सी फसलों में कौन-कौन से कीटों को कंट्रोल करता है, प्राइस, डोज, combination, कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इसी तरीके की नॉलेजफुल जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। simodis कीटनाशक में technical content आता है Isocycloseram 100 ग्राम प्रति लीटर, डीसी फॉर्म में आता है, डीसी यानी डिस्पर्सन कंसंट्रेट फॉर्म में आता है। और इसके मोड ऑफ एक्शन की बात की जाए तो ब्रॉड स्पेक्ट्रम कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड है, लेकिन साथ साथ में ये ट्रांसलेमिनार एक्शन भी इसमें आता है। ट्रांसलेमिनार यानी कि आप पत्ते के जब भी ऊपर स्प्रे करेंगे तो नीचे की साइड छुपे हुए कीटों को भी ये आसानी से कंट्रोल कर लेता है। पत्ते से ऊपर से नीचे की साइड जाने की क्षमता इसमें होती है, तो लीफ माइनर को कंट्रोल कर लेगा। और जैसे पत्ते की नीचे की साइड ये देखिए मकड़ी ने जाला बना रखा है, ये देखिए इस टाइप से, तो नीचे की साइड छुपे हुए कीटों को भी ये कंट्रोल कर लेते हैं। ट्रांसलेमिनार एक्शन किसी भी कीटनाशक में हो, यही इनका बेस्ट पॉइंट होता है। ये ग्रुप 30 का कीटनाशक है और ग्रुप 30 में गोदरेज का गरासिया कीटनाशक जिसमें कि फ्लक्स मेटामाइड आता है वो भी ग्रुप 30 का ही है। साथ ही बासफ का एक्सपोनस भी ग्रुप 30 का ही कीटनाशक होता है। तो इस तरीके से ये कार्य करते हैं। ग्रुप 30 वाले कीटों के नर्वस सिस्टम और मसल्स पे अटैक करके कंट्रोल करते हैं कीटों को। अब दोस्तों इस कीटनाशक के टेक्नोलॉजी की बात की जाए तो प्लीनाजोलिन टेक्नोलॉजी पे ये आधारित है। अकॉर्डिंग टू कंपनी 360 डिग्री ये काम करता है, यानी कि इसमें नॉकडाउन एक्शन है तो तुरंत रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। साथ ही लार्वासाइडल एक्शन भी आता है, यानी कीटों के लार्वा अवस्था में भी कीटों को कंट्रोल कर लेता है, तो ये इसका प्लस पॉइंट है। फसलों की बात की जाए कि कौन-कौन सी फसलों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, तो लगभग सभी प्रकार की सब्जी वर्गीय फसलें, अनाज वर्गीय फसलों में बेझिझक आप इस्तेमाल कर सकते हैं। प्याज में थ्रिप्स का अटैक बहुत ज़्यादा होता है और अटैक होने के बाद में कंट्रोल करना भी बहुत मुश्किल होता है, तो बेस्ट है कि आप इस टाइप के नए कीटनाशक का आप इस्तेमाल करें। मिर्च में थ्रिप्स का अटैक बहुत ज़्यादा होता है, टमाटर में जैसे कि सुंडी का अटैक बहुत ज़्यादा होता है, टमाटर में फ्रूट बोरर की समस्या ज़्यादा आती है, बैंगन में फ्रूट बोरर, शूट बोरर की समस्या आती है, तो बैंगन में भी आप इस्तेमाल कीजिए।
उसके अलावा है धान है, कपास है या फिर सोयाबीन है, यानी लगभग सभी प्रकार की फसलों में आप बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हैं। कौन कौन से कीटों को ये इफेक्टिव रूप से कंट्रोल करता है? तो दोस्तों ये थ्रिप्स को बहुत अच्छे से कंट्रोल कर लेता है। थ्रिप्स के साथ साथ में जैसिड्स हैं, स्टेम फ्लाई है या फिर फ्रूट बोरर, स्टेम बोरर की समस्या बहुत ज़्यादा आती है तो इनको तना छेदक, फल छेदक को कंट्रोल करता है, बॉलवर्म्स को कंट्रोल करता है, लीफ फोल्डर है या स्पाइडर माइट है, red mite, yellow mite, mites मकड़ी किसी भी टाइप की अटैक हो सबको कंट्रोल करता है। उसके साथ साथ जैसा मैंने डिस्कस किया कि इसमें ट्रांसलेमिनार एक्शन आता है तो लीफ माइनर को भी कंट्रोल करता है और साथ ही गर्डल बीटल वगैरह इस टाइप के कीटों को ये आसानी से कंट्रोल कर लेता है। प्राइस की बात की जाए तो इसके पैकेट मार्केट में 80 एम एल, एक सौ बीस एम एल, दो सौ चालीस एम एल के पैकेट मार्केट में अवेलेबल हैं। और जब भी आप इसको परचेज करें comment करके ज़रूर बताएं दोस्तों आपने इसे कितने में परचेज किया। परफेक्ट डोज की बात की जाए तो परफेक्ट डोज दोस्तों इसको दो तरीके से आपको इस्तेमाल करना है। अगर अटैक कम है, जैसे जैसिड्स वगैरह का ही अटैक है, हैवी अटैक नहीं है कीटों का, तो फिर आ, या फिर आप प्रिवेंटिव में इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसकी डोज आपको सिर्फ 80 एम एल दो सौ लीटर पानी में मिक्स करना है, एक एकड़ में स्प्रे करना है। प्रति पंप आपको लेना है 6 एम एल, पंद्रह सोलह लीटर की जो टंकी आती है उससे आप स्प्रे करें तो सिर्फ 6 एम एल मिक्स करेंगे और स्प्रे करेंगे। लेकिन अगर अटैक ज़्यादा है, जैसे कि थ्रिप्स वगैरह है, मैंने आपसे डिस्कस किया कि कंट्रोल नहीं हो रहे हैं, कीटों का अटैक बहुत ज़्यादा है, स्टेम बोरर है, शूट बोरर, फ्रूट बोरर की समस्या है, थ्रिप्स का अटैक है, कंट्रोल नहीं हो रहे हैं, ऐसी सिचुएशन में आपको इसकी डोज बढ़ा करके लेनी है। 240 एम एल 200 लीटर पानी में मिक्स करके एक एकड़ में आपको स्प्रे करना है। प्रति टैंक 15-16 लीटर का जो टैंक आता है उसमें आप 18 एम एल लेंगे और मिक्स करके स्प्रे करेंगे। कॉम्बिनेशन में आप इसके साथ में अन्य कीटनाशक वगैरह मिक्स ना करें, केवल इसी का आप इस्तेमाल करें। और इसका रिजल्ट टाइम होता है 10 से 15 दिन तक, यानी स्प्रे करने के बाद में 10 से 15 दिन तक ये अच्छी तरीके से कीटों को कंट्रोल करके रखता है। 10 से 15 दिन तक अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाता है। इससे रिलेटेड और भी कोई क्वेरी है comment बॉक्स में आप comment कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।